Hello friends, welcome to my YouTube channel, Think Technically रहा, आज किस वीडियों डिसकस करेंगे regarding IT सब्जेक्ट और any additional सब्जेक्ट जो स्टूडेंट्स ने 10th क्लास में लिये हैं So काफी जादा कोशन्स आ रहे थे regarding की सर्ट जो information technology है या हमने संस्क्रीट होय रहा है या पंजाबी सब्जेक्ट रखा है क्या उसके भी marks add होंगे जो हमारी percentage आएगी So ये सारा हम आज किस वीडियो में discuss करेंगे तो मैं सबसे पहले बता दूँ कि जो भी आपने additional subject रखा है उसका जो आपका main आपके marks होते हैं उसमें उनका addition नहीं होता main to say कि सिर्फ जो आपके main subjects होते हैं सिर्फ उनी का total और उनी की percentage बनती है और यह जो आपका additional subject है उसके कोई भी फिलाल आपका total में add up नहीं होता like example के लिए दिखी यहाँ पर जो main subject है like Hindi course है, English, then Mathematics, Science, Social Science जो main subjects है और इनके दिखी यहाँ पर marks दिये गए हैं यह है theory के, यह है practical के और यह इनका दोनों का total आ रहा है उसके according जो भी इनका grade बनता है वो यहाँ पर grade आ रहा है ऐसे ही अगर रेखी यहाँ अगर हम बात करें IT subject के जिसका code है 402 उसके यहाँ पर जो candidate student है उसके जो marks है theory में 48 आएं, practical में 50 हैं और उसका यहाँ जो total है 98 हो गया है फिलाल यह जो marks हैं यह आपके main subject में आड नहीं होते सिरफ आपके जो main subject हैं उसी की percentage बनती है अगर आपने कोई भी additional subject रखा है like IT, Punjabi यहाँ संस्कृत उसके जो marks हैं सिरफ additional subject में show करता है लेकिन जो उसकी addition आपके main subject के total में या percentage में आड नहीं होती सिरफ आपके जो main subject है उसी की percentage आती है सो फिलाल अगर आपका और भी कोई doubt हो regarding this वो आप comment box में comment कर सकते हैं सो मैं आपको एक और फिर से बता दू additional subject के आपके जो marks हैं वो आपके total में percentage में add नहीं होते वो just जैसे आप देख सकते हैं साइट पे उसने लिखा है cbsc बालों ने कि ये additional subject है उसके just marks यहां पर display होंगे add up नहीं होंगे so friends इसको और भी ज़्यादा share करिए अपने friends के साथ other students के साथ because काफी students को doubt है कि सर उसके marks add up होंगे या नहीं होंगे यह हमारा subject क्यों रखा हमने क्यों चूज किया because देखिए आजकल तो आपको पता है पूरा इंडिया ही digital बन गया है और आजकल के time में मेरे recording जिस person को computer नहीं है वो तो आजकल के time में पड़ी है आप स्मार्टफोन ही देख सकते हैं स्मार्टफोन में कितनी जादा apps आ रही है और उन apps को चलाना फिलाल चलिए वो तो normal सी बत आप चलाई लेते हैं और आजकल तो app developer भी mobile के use करके अपने apps डिवल्प करी जा रहे है सो यह मैं ऐसे positive point ले सकते हैं सो अगर आपने यह subject रखा है यह मस सूचे कि इसका फायदा क्या हमने ऐसी रख ली यह भी मुझे काफी comments आए किसरा हमने फाल्टू में रखा है subject फायदा थो आए नहीं इसका सो बी positive future में इसका बहुत scope है अगर आपने after 12th कोई जैसे b.tech यह और भी कोई अच्छे courses वेरे करने है b.c, b.c, i.t there are so many other degrees अगर उन आपने यह information technology subject किया है यह आपने FIT वेरा जो पहले होता था वो subject किया है तो उसके coding जो code है 165 बहुँ बहुत ज़ादा important है आपके in future अगर आपने कोई भी computer डिगनी करनी है otherwise normal में भी काफी ज़्यादा useful अगर आप daily life में computer वेरा भी use करते है normal work में भी आप इसका use कर सकते हैं यह concepts का so friends इसके regarding अगर आपके भी कोई question यह curious वो भी है point works में point कर सकते हैं और साथ के साथ हमारे चैनल को like, share, subscribe करना मत भूलिया so that in future जो भी latest update आएगी वो आपको timely मलती रहे so thank you friends for watching this video and for your precious time